बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari Food Secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो दोस्तों, अगर आपके घर अचानक मेहमान आ जाए और आपने झटपट कुछ अच्छा क्रिस्पी और मज़ेदार बनाना तो ये Recipe आपके लिए है। इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, बहुत ही क्रिस्पी और शानदार इसमें चिकन तैयार होता है। कोई लंबी मैरिनेशन की ज़रूरत नहीं है, फिर भी चिकन आपको बहुत ही टेंडर और बहुत ही क्रिस्पी नेक्स्ट लेवल का इंशाअल्लाह मिलेगा। और इसमें कोई ऐसे वैसे मसाले भी यूज़ नहीं होते कि आपको कोई प्रॉब्लम हो। तो बहुत आसान Recipe है, कंप्लीट देखिएगा। यहाँ पे सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमारे पास है एक चिकन फ़िले जिसको हमने अच्छे से धो लिया था। इसको आपने दरमियान से इस तरह से एक्स्ट्रा जो पीस होता है इसको कट करने के बाद आपने इसके ऊपर थोड़े से कट्स लगा देने हैं, ठीक है, ताकि इसकी मैरिनेशन भी हमें ना करनी पड़े, कोटिंग भी अच्छे से इसके ऊपर अटैच हो जाए और क्रम्स भी जो है वो बेहतर बन जाएँ, ठीक है। इस तरह से हम कट लगा देंगे रफली और उसके बाद आपने इसको स्ट्रिप्स में इस तरह से लंबा लंबा काट देना है। बहुत मोटी आपने बोटी को नहीं रखना, बारीक ही रखना है, ठीक है। इस तरह से कोई भी आप डिज़ाइन दे लें और इसको आप क्यूब्स में भी कट कर सकते हैं, लेकिन ये शेप ज़्यादा अच्छी लगती है इस तरह से, ठीक है। अब हर साइड पे आपको इस तरह से कट से फील होंगे, जिससे क्या होगा कि इसकी जो मैरिनेशन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और क्रम्स भी अच्छे बन जाएंगे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको एक खूबसूरत से बाउल में ऐड कर लेंगे और यहाँ पे हमें चाहिए एक अदद अंडा। अंडा दो काम करेगा, एक तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा और दूसरा इसका एक क्रंच बढ़ जाएगा। पर ये ज़रूरी नहीं, अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, it's too expensive this days. अच्छा, यहाँ पे हमने सिरका चाहिए, यहाँ पे एक चम्मच, जिससे ये चिकन बहुत ही टेंडर हो जाएगा और जल्दी पक जाएगा। अगली चीज़ में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च और ये हमारा हाफ टी स्पून लहसुन पाउडर, आप फ्रेश लहसुन भी कुटा हुआ यहाँ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नमक जाएगा हाफ टी स्पून, थोड़ा सा जाएगा क्योंकि ऊपर जो कोटिंग है उसमें भी नमक जाएगा, इसलिए नमक आपने कम ही रखना है, ठीक हो गया। और थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून। इसमें ज़ीरा, खुश धनिया, ये उस टाइप की चीज़ें जो हैं, गरम मसाला ऐड नहीं करेंगे हम। इन्हीं चीज़ों को अच्छे से कर देंगे मिक्स। और मिक्स करते करते इसी दौरान अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करेंगे। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें एक इनाम होता है कि हम सही काम कर रहे हैं। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि डेली सुबह सात बजे की जो वीडियो है उसको आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर नोटिफिकेशन ना मिले तो आप डायरेक्ट हमारे चैनल को सर्च करके वहाँ भी वीडियो सेक्शन में जा सकते हैं। तो यहाँ पे इसके ऊपर हमें चाहिए मैदा, तो दो से तीन टेबलस्पून आपने मैदा अच्छे से छान कर इसके ऊपर ऐड कर देना और मिक्स कर देना, ठीक है। ये कोटिंग सी बन जाएगी इसके ऊपर, ठीक है। और ये आगे जाके बहुत ही क्रंची हो जाएगी, ठीक है। ये देखें, अब आप चाहें तो इसको मैरिनेशन के लिए फ्रिज के अंदर रख सकते हैं, लेकिन ज़रूरत बिल्कुल नहीं है क्योंकि हमने एक तो सिरका ऐड किया है, दूसरा हमने जो कटिंग की है वो बहुत ही टेक्निकली की है, तो इसलिए हमें ज़रा भी मैरिनेशन में रखने की इसको ज़रूरत कोई ख़ास नहीं है। इसको करते हैं साइड पे। अब इसके ऊपर जो हमने मैदा यूज़ करना है तो हमारे पास मैदा यहाँ पे एक कप भर के अच्छे से छान कर इसके अंदर एक दो रेगुलर मसाले जाएंगे। नमक इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून और ये है लाल मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून और थोड़ी सी हल्दी ऐड कर देंगे कलर के लिए।
अब यहाँ पे कोई इतने मसाले जाते नहीं हैं, ठीक है। ये काली मिर्च आप हल्की सी ऐड कर सकते हैं, ऑप्शनल है। लहसुन पाउडर ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, आप यहाँ पे चिकन पाउडर ऐड कर सकते हैं, इस टाइप की चीज़ें, लेकिन ये इतनी ज़रूरी नहीं है। मेन चीज़ आपने इस सारे प्रोसीजर को फॉलो करना है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, पाउडर के अंदर नमक ये वो चीज़ें ज़रा मुश्किल मिक्स होती हैं, तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। अब यहाँ पे क्रम्स बनाना, इसके ऊपर कोटिंग बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। बस आपने इस तरह चिकन स्ट्रिप्स पकड़नी है जिनके ऊपर ऑलरेडी जो बैटर है वो लगा हुआ है, जो मिक्सचर है वो लगा हुआ है, ठीक है। जब इसके ऊपर हम मैदा डाल के इसको पकड़ के ऐसे दबाएंगे तो इससे क्या होगा, मैदा इसकी जो बैटर्स है उसके ऊपर जम जाएगा और जब हम इसको ऐसे हिलाएंगे तो शानदार से क्रम्स बन जाएंगे, ठीक है। अब ये कोटिंग काफ़ी है इतनी, लेकिन अगर आपको एक्स्ट्रा मोटी कोटिंग चाहिए तो उसको दफ़ा पानी में डिप करके दोबारा इसी मैदे में डाल दें, लेकिन उसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरह से आपने सभी कोटिंग जो है वो बना लेनी है। उसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए मीडियम फ्लेम के ऊपर गर्म ऑयल, ठीक है। ये देखिए सारी स्ट्रिप्स हमने बना ली है। इसके अंदर आपने इनको कर देना है फ्राई। याद रखिएगा जितनी भी रेसिपीज़ जिनमें अंडे का यूज़ होता है उसको कभी भी हाई फ्लेम के ऊपर गर्म नहीं करते, वरना अंडा बहुत जल्दी जल जाता है। इस तरह हम इसको मीडियम फ्लेम के ऊपर ऐड करेंगे और एक मिनट बाद फ्लेम को हम थोड़ा कम कर देंगे, ठीक है। ये आहिस्ता आहिस्ता कुक होगा तो ज़्यादा क्रिस्पी होगा और जो चिकन है वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा, ठीक है, क्योंकि कुक का कुकिंग का जो प्रोसीजर है वो सही से हो जाएगा। तो ये देखिए क्रम्स हमारे शानदार बन गए। और वीडियोस को शेयर ज़रूर किया करें अपने दोस्तों के साथ, कज़न के साथ, क्लास फेलोज़ के साथ, ताकि उनको भी ये Recipe जो है मिले। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें दूसरे माता कौन शानदार chicken strips zinger style chicken recipe, chicken snacks तैयार है। 10 मिनट्स chicken Recipe तैयार है। दुआ में देखिए वीडियो को लाइक कीजिए, अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।